हलो गाइस एक बार फिर से सागत है मेरी चैनल दीपती मिस्रा केचेन मैं और मैं हूँ दीपती आज मैं आपके लिए मसाला बैगन की रैस्पी ले के आई हो तो जिस तरीके से मैं बैगन की सब्चे आपको बनाना बताऊंगी इस तरीके से ना ही आपने पहले कभी देखी तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल भी न भूले और चैनल पर नए है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा तो फिर चलिए हम वीडियो को सुरू करते हैं तो मसाला बैगन बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पेस्ट बना के तयार करेंगे तो पैन में सबसे पहले हम तीन बड़े चम्मच नूफली के डाने डाल देते हैं और उसके बाद मैंने आ पर ले लिये हैं 6-7 काजू तो इने भी हम ढाल देंगे और उसके बाद एक बड़ा चम्मच सफीर तिल ले ले लेते हैं और यहां पर मैंने साथ से 8 ॉर्य मिर्च ले इन सब को हमें भून के तयार करना है तो गैस का फ्लेम हम लोटु मीटयम रखेंगे तो लगातार चलाते हुए हमें इनको भूना है जैसे ही आपको लगे की मसालों में से खुस्पुाने लगी है मुवफली चटकने लगी है तभी आप गैस का फ्लेम बंद कर दें और इनको ठंडा होने के लिए छोड़ते हैं तो जब यह अच्छे से ठंडे हो जाए तभी आप मेक्सिका पॉट ले और सारी चीजों को मेक्सिके पॉट में डाल के उसमें हम 3-4 बड़ी चमच पानी भी डाल देंगे ताकि इनको पेशने में कोई भी परिसानी ना हो आप में इनका काफी टेस्टी भी बनती है तो बैगन को मैंने धो के तयार कर लिया है और यहां पे मैं 300 ग्राम बैगन का इस्तुमाल कर देए हो तो बैगन के ऊपर के जो डंठल होते हैं सबसे पहले हम बो काट तेंगे और उसके बाद हमें बैगन में एक कट भी लगाना है तो पूरा ब बैगन तक ही होना चाहिए और काटने के बाद बैगन को आप अच्छे से चैक जरूर करिएगा क्योंकि बैगन बाहर से कभी कभी अच्छा देखता है पर अंदर उसमें केड़े होते हैं तो सारे बैगन काटने के बाद आप उन्हें चैक करके तयार कर लीजिए तो यह दे क्योंकि बैगन को अब हम फ्राइ कर लेंगे तो इससे हमारी सब्चे बहुत ही टेस्टी बनती है आप इस रैस्पी को एक बार घर पर जरूर से ट्राइ करेगा फिर देखिए आप भी इस रैस्पी को कभी नहीं भूल पाएंगे तो यह जो बैगन है इन्हें हम अलटते प पिचक के अब एक तम बिल्कुल छोटे-चोटे से हो गए है तो जब आपके बैगन भी ऐसे हो जाए आप इन्हें तेल में से बाहर निकाल लीजिए और गैस कफले बंद कर देजिए तो अब हम चलिए सब्ची को बना लेते हैं तो उसके लिए हम कड़ाई में दोसे तीन बड़े चमच सर्सों का तेग लेंगे तो जैसे ही तेल कर्म हो जाता है इसमें आदा चोटा चमच सर्सों के दाने डाल देते हैं और एक चोड़ा चमच मैथी दाने डाल देते हैं तो दोनों को मच्चे से चटका लेते हैं तो बैगन बादी होता है इसलिए हम इन दोनों क और भडा च मद जिंजर गाल लेक का साज बाम, गम्यमत करने भी क्या से प्याज है एक ज़नुर मिर्च का इस्तमाले बना दालते हैं, गरे और कलेकर जरूररी तो बहुत हैं ज़नुरिए पास हैं, तो अवं क्या करेंगे अपने जो प्याज है और जिंजगाली का पेस्ट है इन सब को अच्छे से भून लेते हैं तो इनको भूनने में लगवक 6-7 मिट का समय तो लगी जाता है मीडिम फ्लेम रखेंगे जादा हाई फ्लेम पे हम इनको नहीं भूनेंगे तो जैसे ही आपके प्याज में हल दाल सकते हैं और ग्रीट कर भी टमाटर का इस्तमाल कर सकते हैं तो सारी चिज़ों को अच्छे से मेξ कर लेंगे और जब तक हमारी ग्रेवी में ऊच्छे तर्ट नहीं हो जाता है तब तक हम ग्रेवी पाकाएंगे क्योंकि यह मैं आपको हमेशा ही बताती हूँ कि अगर आ आपकी सबजी सुपर टेश्टी तो जरूर बनेगी तो ये देखिए ग्रेवी ने ओइल चोड़ना सुरू कर दिया है इसका मतलब है कि हमारे टमाटर भी अच्छी से अब पक चुके हैं तो अब हम अपने ग्रेवी में पेस्ट को एड करेंगे जो पेस्ट हमने पहले ही बना कस्मेरी लाल मिर्च तो कस्मेरी लाल मिर्च डाले से हमारी सबची को एक बहुत बढ़ी अच्छी लगेगी उसके बाद डाल देते हैं एक चोड़ा चमच आम चूर पाउडर और अब हम सारे मसाले को ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर देंगे और थ्यान लगे इस समय क्योंकि हमने मसाले सूखे डाले हैं और पाने बिल्कुल भी एड नहीं किया है तो लगातार चलाते हुए आप अपनी ग्रेवी को अच्छे से पकाईएगा अगर ग्रेवी अच्छे से पकेगी तो आपकी सबची भी काफी टेस्टी बनेगी तो लगबग 5-6 मिनट हो गई हैं ग्रेवी ने ओईल को सेपरेट करना फिर से सुरू कर दिया है और अब देखें यह कड़ाई को भी छोडने लगी है तो हमारी ग्रेवी पक्के एक्तम तयार हो गई है और इसे इस टेस्ट पे हम इसमें पहले से तयार के हुए बैगन जो है उन्हें हम एड कर देंगे औ अब हम सब्ची में नमक डाल देंगे तो नमक आप अपने टेस्ट के कोडिंग डाल सकते हैं उसके बाद मैं इसमें एक कप पानी एड कर देती हूं क्योंकि मैं इस सब्ची को थोड़ी सी पतली इसकी ग्रेवी बनाना चाहते हूं अगर आप गारी ग्रेवी बाला पसंद क k kepada अपने की अपने के अचेसाम से कर सकते हैं तो सारी चीजा को हम स exec's कर देंगे और गयास के फ्ले मीडियाम कर देंगे और लागर वाप Exactly अर्फ मिनिंट सब्ची को ऊपने और पक छोड़ीन के लिए लेज इसको लिड से कवरें रेसी ना सांत आत मिनिल के लिए तो अब तो सब्जी है इसने ओईल को छोड़ना फिर से सुरू कर दिया है आप देखे सकते हैं कि आप तोड़ी सी रखना चाहते हैं तो पानी कम डालीएगा तो मसाला वैकन बनके एकड़म तयार है लाशट में हम इसमें हरे धनिया से इसको गार्निस कर लेते हैं चलिए फिर अब हम इसको सर्फ कर लेते हैं तो यह बहुत ज्यादा टेस्ट ही लगती है उमीद करती हूं कि यह रेस्पी आपको बहुत ज्यादा पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक सियर करना आप बिल्कुल भी न भूले और मुझे कमेंट करक कि आपको यह रेसिपी कैसी लगे और मेरे चैनल दीपने मिस्टर के चिल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई एंड टेक क्यार